क्लास फ्रैक्शन के बारे में दोबारा से पढ़ा रही हूँ। Fraction means a part of whole number. Fraction क्या होता है? किसी भी होल नंबर का पार्ट होता है। जैसे ये पूरा एक एक फिगर बनी हुई है, एक रेक्टेंगल बना हुआ है तो कंप्लीट फिगर है ये। उसी रेक्टेंगल को मैंने चार पार्ट में डिवाइड कर दिया। ये होल नंबर है, कंप्लीट है, इसको मैंने चार पार्ट में डिवाइड कर दिया, उसका मैंने एक पार्ट शेड कर दिया है। तो ये जो पूरे का जो एक पार्ट है वो कहलाएगा वन बाई फोर, यानी पूरे फिगर का वन बाई फोर, इसको कहते हैं फ्रैक्शन, जिसमें दो चीज़ें होती हैं, ऊपर वाले नंबर को कहते हैं न्यूमरेटर और नीचे वाले नंबर को कहते हैं न्यूमरेटर, डिनोमिनेटर, जो कि आप पहले से ही पढ़ चुके हो। तो अगर मैं इसका दो पार्ट शेड कर देती हूँ, इसी फिगर को अगर मैं दो पार्ट शेड कर देती हूँ, एक दो तीन, इसका दो पार्ट मैंने शेड कर दिया, तो ये फ्रैक्शन हो गया इसका टू बाई फोर। और अगर मैं इसका तीन पार्ट शेड कर देती हूँ तो ये फ्रैक्शन हो जाएगा थ्री बाई फोर। यानी कि पूरे फिगर का होल नंबर को मैंने अगर इसको डिवाइड कर दिया है, तीन चार हिस्से में डिवाइड किया है और तीन पार्ट मैंने शेड कर दिया है, तो ये फिगर बन गई थ्री बाई फोर, यानी कि पूरे का तीन हिस्सा। अब इसको हम नंबर लाइन में कैसे शो करेंगे? जैसे हमारे पास फ्रैक्शन ये है थ्री बाई फोर, मैंने अभी बताया कि ये पूरे का पार्ट है, तो इसको हम कैसे शो करेंगे? नंबर लाइन बनाएंगे। ये होल नंबर है ज़ीरो, ये आया वन टू थ्री, ये होल नंबर है आपके। अब ये जो थ्री बाई फोर है वो किसका पार्ट है? एक पूरे होल फिगर का पार्ट है। That means कि ये नंबर जो है ज़ीरो और वन के बीच में आएगा। और इसके हमने कितने पार्ट किए हैं? चार पार्ट किए हैं, तो हम ज़ीरो से लेके फोर के बीच में भी चार पार्ट बनाएंगे। वन टू थ्री और ये हो गया फोर। आप देखेंगे ये हो गया वन, ये हो गया टू, ये हो गया थ्री और ये हो गया आपका फोर। फोर में से कितना पार्ट लिया? तीन पार्ट लिया है, तो हम यहाँ से लेंगे वन टू थ्री। तो ये वाला जो पार्ट है ज़ीरो और वन के बीच में जो ये तीसरा पार्ट है वो कहलाएगा थ्री बाय फोर। कोई और फिगर ले लेते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे होल नंबर ले रही हूँ, ये एक होल नंबर है, कंप्लीट है, प्लस कर रही हूँ एक और होल नंबर कंप्लीट प्लस कर रही हूँ मैं, प्लस इसी होल नंबर में मैं तीन पार्ट बना करके इसको शेड कर रही हूँ। तो इसका फ्रैक्शन क्या हो जाएगा? इसका फ्रैक्शन हो जाएगा वन और one two plus one by three. Two plus one by three जो है ये आपका फ्रैक्शन बनेगा two and one by three के। अब इसको हम नंबर लाइन में कैसे शो करेंगे? तो सबसे पहले हम लाइन खींचेंगे, ये नंबर हुआ ज़ीरो, वन, टू, थ्री, फोर, आगे भी होल नंबर आगे भी जा सकता है। अब इसमें देखिए कंप्लीट पार्ट कितने हैं, दो कंप्लीट पार्ट हैं। तो एक पार्ट ये हो गया, दूसरा पार्ट कंप्लीट ये हो गया। फ्रैक्शन क्या है, वन बाई थ्री। तो हम इसके तीन टुकड़े करेंगे, जितने इसमें टुकड़े हैं उतने ही टुकड़े हम इसमें करेंगे। वन, टू और ये हो गया थ्री, ये वाला वन, ये हो गया टू, ये हो गया थ्री। तो ये पहले वाला वन ये है, दूसरे वाला वन ये है, एक और एक दो, तो कंप्लीट टू हो गया। और तीसरा नंबर जो आया वन बाई टू, ये वाला जो नंबर है दो के बाद दो और तीन के बीच में आएगा, ये हो जाएगा आपका two and one by three. Number line में हम इस तरीके से नंबर को शो करते हैं। अगर नंबर वन से कम है तो ज़ीरो और वन के बीच में आता है, जैसे थ्री बाई फोर एक ही फिगर का पार्ट था तो वो ज़ीरो और वन के बीच में आएगा। अगर एक से ज़्यादा हो जाता है तो नंबर देखेंगे, उसके बाद हम उसको शो करेंगे। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है three by five, one and three by five, तो हम क्या करेंगे, लाइन खींचेंगे, ज़ीरो वन टू थ्री पार्ट बनाएंगे। अब हमें लेना है one and three by five, यानी कि वो जो फिगर है उसका तीन पार्ट है और फाइव उसके हमने टुकड़े किए हैं। तो वन कंप्लीट है तो ये पूरा कंप्लीट हो गया। इसके बाद इसमें फाइव पीसेस बनाएंगे, वन टू थ्री फोर और ये हो गया five. One two three four five. हमें इसमें से कितना लेना है, वन और टू के, ये नंबर वन और टू के बीच में आएगा, तो इसमें से कितना लेना है, three by five, one two three. तो ये वाला जो नंबर हो जाएगा one and three by five. अब आपको नंबर लाइन कैसे बनाते हैं ये समझ में आ गया होगा। अब हम बात करेंगे टाइप ऑफ फ्रैक्शन के बारे में। टाइप ऑफ फ्रैक्शन में सबसे पहला फ्रैक्शन आता है प्रॉपर फ्रैक्शन। प्रॉपर फ्रैक्शन में क्या होता है, जो न्यूमरेटर होता है वो डिनोमिनेटर से छोटा होता है। जैसे three by four, nine by eighteen, one by five, seven by sixteen. तो न्यूमरेटर जो है हमेशा डिनोमिनेटर से छोटा होता है, तो ये प्रॉपर फ्रैक्शन कहलाता है। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन बिल्कुल जस्ट इस, इसका उल्टा होता है, इसका न्यूमरेटर बड़ा होता है डिनोमिनेटर से। जैसे four by three, seven by two, nine by one, nine by three. Nine भी आपका जो है, अगर आप इसको होल नंबर में लिखते हैं तो ये भी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में आता है, क्योंकि किसी भी नंबर का डिनोमिनेटर अगर नहीं दिया हुआ है तो हम उसके नीचे वन लिख सकते हैं। तो ये नंबर भी जो है आपका इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में ही आएगा।
एक चीज़ और ध्यान देने की बात है कि जितने भी होल नंबर होते हैं वो सारे ही इम्प्रॉपर होते हैं, चाहे वो वन हो चाहे वन से बड़ा नंबर हो। जैसे ये नाइन के नीचे हमने वन लगाया तो ये भी इम्प्रॉपर में आएगा। अगर इसके नीचे भी हम वन लगाते हैं तो ये भी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन के अंदर ही आएगा। अब लाइक फ्रैक्शन क्या होता है? तीसरा है लाइक फ्रैक्शन। इसमें क्या होता है? एवरी नंबर का डिनोमिनेटर सेम होता है। Four by five, three by five, nine by five, seven by five. ऊपर का नंबर बड़ा हो चाहे छोटा हो, इससे कोई मतलब नहीं है, नीचे का डिनोमिनेटर सबका सेम होता है। लेकिन अनलाइक फ्रैक्शन में क्या होता है, डिनोमिनेटर अलग अलग होता है। Four by nine, two by seven, three by eleven, six by twelve. देखिए यहाँ पे सबका डिनोमिनेटर अलग अलग है, तो ये अनलाइक फ्रैक्शन है। तो प्रॉपर फ्रैक्शन में न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा होता है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से बड़ा होता है, लाइक फ्रैक्शन में डिनोमिनेटर सबका सेम होता है और अनलाइक फ्रैक्शन में डिनोमिनेटर सबका अलग अलग होता है। और यूनिट फ्रैक्शन, इसके बाद आता है यूनिट फ्रैक्शन। इसमें जो है न्यूमरेटर सबका वन होता है, जैसे one by nine, one by eight, one by seven, one by eleven etcetera. तो इसमें यूनिट फ्रैक्शन में न्यूमरेटर जो होता है सबका वन होता है। अब आपको फ्रैक्शन में इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को आप कन्वर्ट कर सकते हैं मिक्स नंबर में, क्योंकि उसका न्यूमरेटर जो बड़ा होता है। Convert improper fraction into mixed fraction. जैसे ये दो आपको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है नाइन बाई टू और दूसरा है थर्टी फाइव बाई एट। आप इसको मिक्स फ्रैक्शन में कैसे चेंज करेंगे, क्योंकि नाइन बाई टू में जो डिनोमिनेटर होता है वो डिवाइज़र नंबर होता है। टू से हम न्यूमरेटर को डिवाइड करेंगे, टू फोर ज़ा एट, रिमाइंडर कितना बचा वन, ये रिमाइंडर आपका ऊपर आ जाएगा और ये टू नीचे चला जाएगा। तो नाइन बाई टू जो है four and one by two के बराबर होता है। इसको हम four and one by two पढ़ेंगे। इसी तरीके से एट को, एट से हम थर्टी फाइव को डिवाइड करेंगे, एट फोर ज़ा थर्टी टू, रिमाइंडर कितना बचेगा तीन, तीन ये ऊपर आ जाएगा, एट नीचे आ जाएगा। तो थर्टी फाइव बाई एट का मिक्स फ्रैक्शन क्या होगा, four and three by eight. तो हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को इस तरह से कन्वर्ट करते हैं। और अगर हमें मिक्स फ्रैक्शन को कन्वर्ट करना है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में, तो हम क्या करेंगे, ये मिक्स फ्रैक्शन है, हम क्या करेंगे इसमें इस वाले डिनोमिनेटर को, साथ वाला जो नंबर होता है उसको होल नंबर कहते हैं, डिनोमिनेटर को होल नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं, सेवन मल्टीप्लाई फाइव, और होल नंबर जो है ऊपर वाला जो न्यूमिनेटर है उसको हम प्लस कर देते हैं, और डिनोमिनेटर अपनी जगह पर ही रहता है। अब ये आ जाएगा सेवन फाइव से थर्टी फाइव, थर्टी फाइव में टू प्लस करेंगे थर्टी सेवन बाई फाइव। इसी तरीके से इसमें भी हम ऐसे ही करेंगे, एट को मल्टीप्लाई करेंगे डिनोमिनेटर से सेवन से, और फिर प्लस करेंगे रिमाइंडर। जो ये जो ऊपर का जो न्यूमरेटर होता है उसको हम प्लस करेंगे, नीचे डिनोमिनेटर ही आ जाएगा। एट सेवन या फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स में थ्री जोड़ेंगे, फिफ्टी नाइन बाय सेवन। तो ये आपका इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट हो गया है। इम्प्रॉपर इम्प्रॉपर फ्रैक्शन हमें बताता है कि न्यूमरेटर जो होता है डिनोमिनेटर से बड़ा होता है, तो यहाँ पर न्यूमरेटर जो है डिनोमिनेटर से बड़ा है। अब आपको बताना है कि इक्विवेलेंट फ्रैक्शन क्या होता है। इक्विवेलेंट फ्रैक्शन, सारे फ्रैक्शन जो है इक्वल होने चाहिए। जैसे मैंने यहाँ पर नंबर लिया है four by five, four by five का इक्विवेलेंट फ्रैक्शन आपको बनाना है तो आप क्या करेंगे, फोर बाय फाइव को, जैसे मान लो आपको फाइव इक्विवेलेंट फ्रैक्शन लेना है तो इसको पहले आप टू से मल्टीप्लाई करो, ऊपर भी और नीचे भी, तो कितना आ जाएगा, फोर टू ज़ा एट, फाइव टू ज़ा टेन, एक आ गया। फिर फोर बाय फाइव को इसका और इक्विवेलेंट फ्रैक्शन लेना है तो इसको थ्री थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। फिर एक बार और कर दो, फोर बाय फाइव को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, ऊपर भी फोर से किया नीचे भी फोर से किया, तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। तो ये मैंने इसको तीन बार किया है, एक दो तीन, तो थ्री इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है। इसी तरीके से अब अब अगर आप और ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो इसको फाइव फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे, फिर सिक्स सिक्स से करेंगे, फिर सेवन सेवन से करेंगे, तो इस तरह से फोर बाय फाइव के बहुत सारे इक्विवेलेंट फ्रैक्शन आ सकते हैं। अब हम नंबर्स जो है हमें अनलाइक फ्रैक्शन दिया हुआ है उसको हमें लाइक में कन्वर्ट करना है। जैसे हमारे पास नंबर है four by five, three by ten, one by fifteen, ये नंबर हमें दिए गए हैं, इसको हमें लाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है क्योंकि ये अनलाइक है। अनलाइक फ्रैक्शन बताता है कि डिनोमिनेटर का अनसेम होना। यहाँ पर डिनोमिनेटर फाइव है, इसका डिनोमिनेटर टेन है, इसका डिनोमिनेटर फिफ्टीन है। इसको लाइक फ्रैक्शन में चेंज करने के लिए हम क्या करते हैं, डिनोमिनेटर का हम एलसीएम लेंगे, फाइव, टेन और फिफ्टीन। एलसीएम मतलब लोएस्ट कॉमन मल्टीपल। तीनों ही नंबर फाइव के टेबल में जा रहे हैं और ये नंबर टू के टेबल में जा रहा है, तो पहले टू से करेंगे, फाइव टू टू फाइव ज़ा टेन और फिफ्टीन वैसे ही उतार लेंगे क्योंकि फिफ्टीन ऑड नंबर है और टू के टेबल में नहीं आएगा। अब फिफ्टीन थ्री के टेबल में आता है तो फाइव को कॉपी कर लेंगे, ये वाला फाइव भी कॉपी कर लेंगे, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। तीनों नंबर ही फाइव के टेबल में जाते हैं, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव। तो एलसीएम क्या आएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, फाइव ज़ा थर्टी। अब इस थर्टी से इन तीनों को हम इक्विवेलेंट फ्रैक्शन जो मैंने अभी आपको बताया उसकी तरह इन तीनों को इक्वल कर देंगे। तीनों का डिनोमिनेटर जो है थर्टी होना चाहिए। फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, तो ऊपर सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। दूसरा नंबर है three by ten, ten three ज़ा थर्टी, तो ऊपर भी थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। One by fifteen, fifteen to ज़ा थर्टी, तो इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर भी टू से मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये कितना होगा, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर बाय थर्टी। दूसरा नंबर हो गया थ्री थ्री ज़ा नाइन बाय थर्टी और वन टू ज़ा टू बाय थर्टी। तो कन्वर्ट, ये तीनों अनलाइक फ्रैक्शन थे, इसको हमने लाइक फ्रैक्शन में बदल दिया। पहला आया ट्वेंटी फोर बाय थर्टी, दूसरा आया नाइन बाय थर्टी, तीसरा आया टू बाय थर्टी। तो लाइक फ्रैक्शन हमारा हमने तीनों निकाल लिया, twenty four by thirty, nine by thirty और टू बाय थर्टी। अब इस फ्रैक्शन को अगर आपसे क्वेश्चन किया जाता है कि इसको आप असेंडिंग ऑर्डर में चेंज कीजिए। असेंडिंग ऑर्डर का मतलब होता है बढ़ते क्रम से लिखो। तो नंबर को हमने असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है, ये अलग से क्वेश्चन है। अगर यही सेम टू सेम क्वेश्चन है, यही वाला क्वेश्चन सेम है, इसको कहा जाता है असेंडिंग ऑर्डर में लिखो। तो अनलाइक फ्रैक्शन को पहले आप लाइक में कन्वर्ट करेंगे, उसके बाद लाइक में कन्वर्ट करने के बाद आपके पास ये नंबर आ जाएगा। तो आप इस नंबर को क्या करेंगे, इसमें देखेंगे सबसे छोटा नंबर कौन सा है। सबसे छोटा है टू बाई थर्टी, तो सबसे पहले लिखेंगे टू बाई थर्टी सबसे छोटा है, लेस देन का निशान लगाएंगे, फिर नाइन बाई थर्टी, फिर ट्वेंटी फोर बाई थर्टी। तो टू बाई थर्टी कौन सा नंबर है, वन बाई फिफ्टीन सबसे छोटा हुआ, उसके बाद थ्री बाई टेन हुआ उससे बड़ा, और फोर बाई फाइव इसमें सबसे बड़ा हुआ। तो आप असेंडिंग ऑर्डर ऐसे लिख, लिख सकते हैं। और अगर आपको क्वेश्चन आता है कि डिसेंडिंग ऑर्डर करो, तो उसमें भी पहले आप लाइक में कन्वर्ट करेंगे। अब इसमें छोटे से बड़ा लिखा है, उसमें आप बड़े से छोटा लिखेंगे डिसेंडिंग ऑर्डर लिख करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, reduce the fraction to their lowest term. आपको जो फ्रैक्शन दिया गया है, जैसे ये एटीन बाई ट्वेंटी सेवन है, इसको आपको लोएस्ट फॉर्म में लिखना है। लोएस्ट फॉर्म का मतलब ये नंबर किसी और नंबर के टेबल में ज़रूर आएगा, दोनों नंबर आने चाहिए। जैसे एटीन और ट्वेंटी सेवन जो है आपका नाइन के टेबल में आते हैं, दोनों नंबर को नाइन से डिवाइड करोगे तो नाइन टू ज़ा एटीन और नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। तो ये नंबर जो है किसी और नंबर के टेबल से डिवाइड नहीं होगा, तो ये एटीन बाई ट्वेंटी सेवन का लोएस्ट फॉर्म है। इसी तरीके से दूसरा क्वेश्चन है एट्टी बाई नाइन्टी।
एटी बाई नाइन्टी ये दिख रहा है कि ये टेन से डिवाइड हो रहा है तो दोनों को टेन से डिवाइड करेंगे तो टेन एट जा एटी, टेन नाइन जा नाइन्टी। अगर किसी नंबर का हमें पता ही नहीं चलता है कि ये नंबर कौन से नंबर से डिवाइड होगा, जैसे मैंने लिया है यहाँ पर one hundred eight by one hundred forty four. अब आप सोचेंगे पहले इसको टू से काटना है फिर थ्री से काटना है, तो आप काट भी सकते हैं। और अगर आपको डिफ़िकल्ट लग रहा है तो यहाँ पर आप एच सी एफ निकाल लो। एच सी एफ से आपको हाईएस्ट कॉमन फैक्टर यानी सबसे बड़ा फैक्टर मिल जाएगा, उसी से आप इसको डिवाइड कर दोगे तो वो आपका सबसे लोएस्ट टर्म में आ जाएगा। जैसे वन हंड्रेड एट वन जा वन हंड्रेड एट, फोर्टीन में से एट माइनस करेंगे तो सिक्स आएगा, यहाँ पर थ्री बचा, थ्री को अंदर रखेंगे, वन हंड्रेड एट अंदर चला जाएगा। थर्टी सिक्स थ्री ज़ा वन हंड्रेड एट होता है, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, कैरी का वन, थ्री थ्री ज़ा नाइन और एक टेन। तो एच सी एफ जो लास्ट नंबर जिससे डिवाइड कंप्लीट होता है वो एच सी एफ कहलाता है। तो इसका एच सी एफ आया थर्टी सिक्स, तो ये जो नंबर है थर्टी सिक्स से डिवाइड हो जाएगा। ऊपर भी थर्टी सिक्स से डिवाइड करेंगे, नीचे भी थर्टी सिक्स से डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा थर्टी सिक्स थ्री जा वन हंड्रेड एट और थर्टी सिक्स फोर जा वन हंड्रेड फोर्टी फोर। तो आप एच सी एफ लेके भी कर सकते हैं। जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन एक और है फोर्टीन बाई ट्वेंटी वन, ये तो दिख रहा है, इसको काट भी सकते हैं, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, आप इस तरीके से काट के भी कर सकते हैं। तो ये हुआ आपका reduce the fraction to their lowest term. एक और क्वेश्चन है कंपैरिजन ऑफ फ्रैक्शन। किसी भी दो फ्रैक्शन को हम कंपेयर करते हैं आपस में, जैसे एक फ्रैक्शन है फाइव बाई सिक्स, दूसरा फ्रैक्शन है थ्री बाई फोर, इनको हमें कंपेयर करना है कि कौन सा नंबर बड़ा है कौन सा छोटा है। तो कंपैरिजन हम पहले से करते हैं कि पहला नंबर दूसरे नंबर से बड़ा है कि छोटा है। उसके लिए या तो हम एलसीएम निकालते हैं या हम क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं। क्रॉस मल्टीप्लाई में लेफ्ट साइड का नंबर ये होता है, इसको ऐसे एरो लगाते हैं, और राइट साइड का नंबर नीचे से ऊपर वाला होता है। तो हम लिखते हैं यहाँ पे वी क्रॉस मल्टीप्लाई, और यहाँ पर फाइव को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे और दूसरी साइड में सिक्स को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और सिक्स थ्री ज़ा एटीन। तो यहाँ पर ट्वेंटी आपको ग्रेटर नज़र आ रहा है, तो इसका मतलब है फाइव बाई सिक्स जो है ग्रेटर देन है थ्री बाई फोर से। अब अगर आपको एलसीएम लेके करना है सेम टू सेम इसी क्वेश्चन को, तो हम पहले क्या करेंगे, सिक्स और फोर डिनोमिनेटर का एलसीएम निकालेंगे। टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, थ्री को कॉपी किया, थ्री वन ज़ा थ्री। तो एलसीएम कितना आएगा, टू टू ज़ा फोर, ये साइड वाले नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। दोनों नंबर को हम ट्वेल्व के इक्वल करेंगे, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, जैसे अभी हमने असेंडिंग ऑर्डर में किया था।
अनलाइक को लाइक में चेंज करने के लिए, क्योंकि ये दोनों अनलाइक है, अब इसको लाइक में चेंज कर रहे हैं। फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ऊपर भी थ्री से करेंगे। फाइव टू ज़ा टेन, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। तो देखिए नंबर कौन सा बड़ा है, टेन वाला नंबर बड़ा है, तो ten by twelve greater than nine by twelve. तो वही नंबर फाइव बाई सिक्स यहाँ पर बड़ा था और एलसीएम लेने के बाद भी वही नंबर बड़ा आया। तो इस तरीके से हम कंपैरिजन करते हैं। असेंडिंग ऑर्डर भी, डिसेंडिंग ऑर्डर में भी मैंने आपको बता दिया, अगर इन दोनों नंबर को असेंडिंग ऑर्डर में लिखेंगे तो नाइन बाई टेन पहले आएगा और टेन बाई ट्वेल्व बाद में आएगा। और अगर डिसेंडिंग ऑर्डर करेंगे, ये दोनों नंबर अपने आप में ही डिसेंडिंग ऑर्डर में है, क्योंकि ये बड़ा नंबर है, ये इससे छोटा नंबर है। तीन नंबर होते तो इससे छोटा नंबर कोई और होता तो वो यहाँ आ जाता। अब हम फ्रैक्शन को दोनों को ऐड करते हैं। ऐड करेंगे हम फ्रैक्शन को या सम करेंगे, फाइंड the सम। अब यही दो फ्रैक्शन ले रही हूँ मैं, जैसे ये फाइव बाई सिक्स है और थ्री बाई फोर है, जो ऊपर जिसका मैंने कंपेयर कंपैरिजन किया था, इन्हीं दोनों को मैं सम करूँगी। तो पहले उसी तरीके से हम एलसीएम निकालेंगे। एलसीएम कितना आप यहाँ पे सामने शो करेंगे एलसीएम को, सिक्स और फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, थ्री वन ज़ा थ्री, टू वन ज़ा two, two multiply three multiply two equal to twelve. तो ये दोनों ट्वेल्व आ जाएगा। तो अब आप क्या करेंगे, नीचे इन दोनों को इक्वल करेंगे उसी की तरह से जैसे पहले किया था, five by six multiply two multiply two ten by twelve, और दूसरा नंबर है three by four, four three ज़ा ट्वेल्व, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो ये नाइन बाई ट्वेल्व। अब क्या करेंगे, ऊपर वाले नंबर के साथ न्यूमरेटर को ऐड कर देंगे और डिनोमिनेटर सिंगल टाइम लिखेंगे। तो दस में नौ प्लस करेंगे तो कितना आएगा, नाइनटीन बाई ट्वेल्व। अब ये नंबर आपका इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में आ गया है। नंबर अगर इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में आ जाता है तो हम उसको मिक्स्ड में कन्वर्ट करते हैं। ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, नाइनटीन में से ट्वेल्व माइनस करेंगे सेवन आ जाएगा, तो सेवन ऊपर और ट्वेल्व नीचे आ जाएगा। तो आंसर आ गया आपका one and seven by twelve. जैसे हमने सम किया है इसी तरीके से आप सब्ट्रैक्ट करेंगे। अगर आपको इसको सब्ट्रैक्ट करना है तो कैसे करेंगे, ten by twelve minus nine by twelve हो जाएगा ये। इसी नंबर को अगर करना है, अगर यहाँ पे माइनस का निशान होता तो टेन में से नाइन माइनस हो जाता, नीचे ट्वेल्व आता, ये आंसर आ जाता वन बाई ट्वेल्व। तो यहाँ तक आप अपनी बुक में से प्रैक्टिस करेंगे। Thank you.